जंगलों में अपराद होने के बावजूद एक भी मामलों में आरोपी का वन करमचारियों के साथ आमना सामना नहीं हुआ है जिसके चलते गद तीन साल में एक भी वन करमचारी गायल नहीं हुआ है यह अच्छी बात है लेकिन वन्यभा के आकड़े बता रहे है कि लगातार आपरादिक मामले बढ़ रहे है वन्यभा की तस्वरी से लेकर अवय तरीके से पेड़कटाई के मामले इसमें शामिल है हैलत की बात यह है कि दर्जों मामलों की तुल्ला में आध्या रोपी भी अब तक पकड़ में नहीं आया है इससे एक और वन्यभा की कारपनाली सवालों के घेरे में है वही दूसरी और इन अपराद से लाखों की चपत लग रही है देश में वन्यभा व्यापार पर पूर्ण प्रतिबन है यह प्रतिबन देशी वन्यभा जीओं पर तो लागु है पर विदेशी वन्यभा जीओं इसके दायरे में नहीं आते तसकर इसी का फाइदा उठा कर इन दुरलब जियों के खरीद परोक्त को अंजाम दे रहे है राजस खुपिया निदेशाले द्वारा भारत में तसकरी रिपोर्ट 2019-2020 में भी सामने आये था कि भारत में विदेशी प्रजाती के जियों की मांग में वृद्धी हुई है इसे अधिकांश प्रजातिया विदेशी पालतु जानवरों की है और विदेशी जानवरों के संबन में अधिकांश मामलों में प्रवरतन एजनसिया आरोपी को पकड़ने में विफल रहती है विदेशी प्रजातियों को ले जाने वाली इन खेपों में से अधिकांश को सीमावर्ती शेत्रों में रोग दिया जाता है जो सीमा सुलक्षाबल के अधिकार शेत्र में आता है बिये सिप को बहुत खुले मैदान में काम करना पड़ता है जहां अक्सर आरोपी भागने में सफल हो जाते है वे किवल जानवल जब्त कर पाते है नाकर विभाग में दक्षिन उम्रेड, उत्तर उम्रेड, नर्खेड, कॉंधाली, काटोल, हिंगना, देवलापार, पारशिउनी, राम्टिक, पउनी, कलमेश्वर, सेमिनरी हिल्स, बुटिबूरी, खापा, आधी लाके आते है आए दिन इन शेत्रों में कही न कही अवैस शिकार से लेकर पेड़ कटाई के मामले सामने आते हैं, लेकिन आरोपी पकड में नहीं आते आपड़े के निसार वज़ 2018 में 37 मामले दज हुए, जिसमें जालातर वन कटाई के मामले शामिल है वज़ 2019 में 41 अपरादिक मामले दज किये, लेकिन कोई आरोपी गिरफदार नहीं हुआ फिर्शवड 2021 में कुल मामले 48 दज हुए, इस साल तसकरी के मामलों में 33 आरोपी को पकड़ा गया है, जो 8 मामले में पकड़ में आया है 40 मामलों के आरोपी हाथ नहीं लगे है 26 अगस 2021 को पवनीवन परिक्षेतर में हिवरागाओं के पास वन्यपशु अवयव तसकर गिरों को वन्यभाग ने गिरफदार किया था उनके पास से 20 से 25 मनेजियों के अवयव तथा मोटर साइकिल जब्त की गई थी तसकर प्रशान साचेरे दिलित आदमने निवासी खनोरा को गिरफदार किया गया उनके खिलाफ वन्यजिव सरक्षन अधिनियम अंतरगत गुनाह दर्च किया गया कबजे में लिये गए आरोपियों से कड़ी पूश्टाश करने पर एक और आरोपी मिलत राम भलावी की जानकारी मिली रमजान गोटी में उनके घर की तलाशी लेने पर मोर के तीन अंडे मोर के पंक, तार का फंदा, आरी, कुलाडी, जाल आदी बरामत किया गया था वह महुआ शराब बनाने नदी से लगे सीतापुर गाव अक्सरादा था इससे दवरान उसकी मुलाकात बालचंद बरकणे से हुई जिसके बाद दोनों की दोस्ती हो गई बाग की हड्यों के साथ गिरफतार किये गए बालचंद के कहने पर आरोपित कैलाश ने वन्यजियों की अंगो की सप्लाई का काम शुरू कर दिया नापपुर के पिंकापार से गिरफतार रोशन उई के पनर्बत कोडवाडे बाग सही दूसरे वन्यप्राणियों का शिकार कर अंगों और हड्यों को बेचने के लिए एज़न्ट तलाश ते थे हड्यों उस सिंग को किलो से भाव से बेचा जाता था ताजा तेथे यह है कि वन्यप्राणियों के वैद और अवैद व्यापार से उनकी आबादी में औस्तन 62 पीसदी की गिरावट दर्च की गई है वही व्यापार के चलते पहले से ही विलुप्ती की कगार पर पहुँच चुकी प्रजातियों पर खत्रा कही ओर बढ़ गया है शोतकरताओ के अनुसार व्यापार के चलते उनकी आबादी में औस्तन 80 पीसदी से ज्यादा की गिरावट दर्च की गई है कुछ मामलों में तो प्रजातियां स्थानी अस्तर पर गयाप ही हो चुकी है सरक्षित शेत्रों में भी वन्यजीओं की आबादी में आई 56 पीसदी की गिरावट इस बात का सबूत है कि वहां कुछ तो गलत है शोतकरताओं का माना है कि वन्यजीओं का ये हव्यापार उन जीओं के लिए बहुत घातक है इसके बावजुद इस पर बहुत सीमित अधेयन किये गए है दुन्या भर में वन्यजीओं और जैवविता की तसकरी एक बड़ा व्यापार है अनुमान है कि आंतर राष्ट्य स्थर पर हर साल दस करोड पोधों और जानुरों की तसकरी की जाती है आमतोर बर इनकी तसकरी पारमपारिक दवाओ की निर्मान लगजरी खादय पदार्तों और जीओं को पालतु बनाने के लिए की जाती है यदि वैश्विक स्तर पर देखे तो वन्यजीयों का यह व्यापार तक्री बन एक लाग पैतलिस अजार चारसो अठरा करोड रुपे प्रतिवर्ष तक का है पारमपारिक दवाओ, लगजरी खाद्यपदार्तों और जानवरों के उप पालतू बनाने के लिए हजारों प्रजातियों का व्यापार किया जाता है बड़ी परेशानी है कि अधिकांशत है जिन प्रजातियों का व्यापार किया गया उनमें से कई प्रजातिया तो स्थानिय स्थर पर विलुप्त हो रही है ट्रैपिंग के चलते उन प्रजातियों में भारी गिरावर्ट दर्च की गई है जिन पर विलुपत होने का खत्राज ज्यादा है या फिर जिनका पालतु बनाने के लिए कारोबार किया जाता है 2019 में जनरल साइंस में छिपे एक शोच से पता चला है कि जमीन पर पाय जाने वाली 31,500 से ज्यादा पक्षियों स्तनपाई, उभैचर और सरीशरू प्रजातियों में से 24 पिसदी का व्यापार किया जाता है आमतोर पर जिन प्रजातियों का व्यापार किया जा रहा है उनके विलुप्त होने में इसका बहुत बड़ा हाथ है वन्य जीवों का व्यापार किस तरह जीवों की आबादी पर असर दा रहा है इसका सबसे जोलंतुधारन अफरिकी हाती है जिनके हाती दांत व्यापार के कारण आबादी में गिरावट आई है इसी तरह एशिया और अफरिका में पैंगोलीन प्रजातियों की आबादी पर भी उनके व्यापार के चलते असर पड़ा है हाला कि दुनिया बर में वन्य जीव व्यापार और उसके प्रबंदन में के लिए कई नीतिया बनाई गई है लेकिन व्यापक्षोत की कमी के चलते यह नीतिया कितनी कारगर है इसके बारे में ठीक टीक नहीं कहा जा सकता है ऐसे में यह नीतिया प्रजातियों की सुरुक्षा का दावान नहीं कर सकती है विश्य वन्यजियों अपराद रिपोर्ट 2020 में पैंगोलीन, पक्षियों, कच्छो, बागो, भालो और अन्य वन्य प्रजातियों की तसकरी समस्या पर ध्यान आकरशित किया गया है जब वन्यजियों को उनके प्राक्रोतिक परियावासों से हटा कर उनकी निर्ममता से हत्या की जाती है तो उन्हें गरकानिन रूप से बेचा जाता है तो इससे पशुजनित बीमारिया फैलने की आशंका बढ़ जाती है ऐसी बीमार्या वाइरस पशियों में से मनुश्यत औक पहुचने के कारण बढ रही है पशुजनित बीमार्यों को 15 फिसती उभरती संक्रामक बीमार्यों के लिए जिम्मेदार बताया गया है इन में नौवल कोरणा वाइरस भी है जिसके कारण दुनिया वैश्विक महामारी COVID-19 की चपेट में हैं दरसल वन्यजियों और उनके उत्पादों की मानो उपभोग के लिए तसकरी में सावसपाई के मानकों का पालन नहीं होता जिससे संक्रामक बीमारिया फैलने का खत्रा बढ़ जाता है वन्यजियों का व्यापार अब डिजिटल माध्यमों पर भी हो रहा है और तसकर जीवित रेंगने वाले जन्तुओं बाग की हड़ी के उत्पादों सहीत अन्य उत्पाद बेजने के लिए ऑनलाइन प्लाटफॉर्म और संदेज बेजने वाले एप्स का भी इस्तमाल कर रहे है वन्यजियों हमारी परिस्तिकी संतुलन के लिए बहरत खास है इनकी विलुपते होरी वरजातिया मानो जीवन के लिए घातक है या जानते हुए भी असमाजिक्तत्व इनके खात्मे में जुटा हुआ है इनके खिलाब सरकार दोकदम उठा ही रही है जंगल के आसपास रहने वालों को भी सतक रहना होगा ऐसे लोगों का चंद रुपे के लिए साथ घातक साबित हो सकता है बैतर होगा कि ऐसे चेहरों को पहचाने और साब देने से साफ इनकार करे और जीवों की रक्षा करे जो मारी ही नहीं पीडियों का जीवन भी एक चकर के नुसार आसान बनाते है एक संक्रमन का सामना हम कर रहे हैं और संक्रमन की सोच से सिहरन पैदा होती है खुद बचे और जीवों को बचाए तब ही यह धरती पीडियों के लिए सुरक्षित रह पाएगी फिर मिलेंगे एक और मंधन के साथ तब तक बने रही है हमारे साथ अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है Flywheel Aviation Academy Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टिटूट है जहां पर एरलाइन एरपोर्ट होस्पिटालिटी और टूरिजम मनेजमेंट साथ ही यहां कैमपस इंटर्वियों गाइदेंस बाइंडस्ट्री एक्सपर्ट, प्राक्टिकल ट्रेनिंग अट एरपोर्ट, एक्सपर्ट फैकल्टी, पर्सनल ग्रूमिंग जैसे कई सारे बनेफिट्स आप पास सकने है Flywheel Aviation Academy वन डिग्री, त्री जब अपर्चुनिटीज Flywheel Aviation Academy Gives you a degree or diploma with a job Flywheel Aviation Academy 365 Gali Nagar LAD College Square Beside Karnataka Bank Nagpur